अव उडिसा 100% एलेक्ट्रिफाई है जाईची उडिसारो रेल्वे नेट्वर्क 100% एलेक्ट्रिफाई है जाईची आव 59 स्टेशन्स कु अमरिद भारत स्टेशन रे रीडवलप करा जाईची आपनातो निजे स्वयम जाई की देखी थिगे केते स्पीड रे कामो चालीची नौर्थ रू सौथ, इस्ट रू वेस्ट, सेंटर रत्ये खेत्रे रे कामो जोशोर्ची चालीची मौनाता पड़ी भी स्टेशन रो अन्गुल, बादांपहाड, बुलांगेर, बालेश्वर, बालुगाउं, बर्बिल, बर्गर रोड, बरिपदा, बरपाली, बेल पहाड, बेतनोटी, बद्रक, भवनिपतना, भुवनेश्वर, नुवा भुवनेश्वर, विम्लागड, ब्रह्मपुर, ब्रजराजनगर, चत्रपूर, कट्टक, दामन जोडी, डेंकानाल, गुणुपोर, हरिसंकर रोड, हिंगिरी, हिराकोड, जाचपूर क्योंजर रोड, जलेश्वर, जरोली, जयवपूर, जार्सुगडा जंक्शन, जार्सुगडा रोड, कांटा भांजी, केंदुजर्गड, केसिंगा, खर जाचप दियार रोड, खुरदार रोड जंक्शन, कोरापूर जंक्शन, लेंगराज तेमपर रोड, मांचेस्वर, मिरमनली, मुनिगुड़ा, पांपोष, परदीत, पालकमुंदी, पूरी, रगनातफूर, रगनातपूर, राइड़कोल, रायरंपूर, राजगांपूर रायगडा, राउर्किला, साखी गोपाल, संबलपूर, संबलपूर सिटी, सोरो, तालचर, तालचर रोडो टिटलागड चमशे ये सबु स्टेशन्स रे अमरित भारत स्टेशन्स रे री डवलप्मेंट होबो निश्चित भावे गुड़ाय कामोटा गुड़ाय स्टेशन्स रित मुस्वयम जायके देखीची वहलो प्रोग्रस अची आउ जोटी कामों मास्टर प्लान तेयरी हो थिबो, से सबु कामों मध्यों खुप सिगरो आरंब हेचीबो रिकॉर्ड मात्रा रे रिकॉर्ड संख्या रे फ्लायोवर आउ अंडरपास कराई ची 2014, 427 चार्सो सत्ताइस फ्लायोवर आउ अंडरपासेस त्यारे कराजाई ची एई वित्रे प्राइन प्रिकेत दिन कि प्रजेक्टरें डेली किछिनी गिछी प्रोग्रेश हो ची जहां आपने मने जाने कीती बे योदि सोशल मीडियारे देखे बे आमें सोशल मीडियारे अपनें कुग उच्चे जानाउ चे यह भली रेल्वे लो जहाँ डवलप्मेंट दरकार थिला उडिशा को बहुत वर्ष वर्ष धरीकी से टाइबे पूरणा हेला को जाऊची प्रब्रेस जदी आपनों देखिवे टोटल लाओ तोटल आपना स्थार कार्णा माझिंको साइथ भी डिर्यूलर्ली रिवियु रह ची अधिसारो व्यविन जनव प्रति निदी आमरे तांको साइथ भी डिर्यूलर्ली टाछि रह ची जत्ये शिग्रो अमरे सबूप्रोजेक्ट्स डेवलप्व लखंको सुविधा मरे लाओ कावच के बारे में आपको बताता हूं, देखो, सारी दुनिया में, चाहे आप यूरोप के देश लो, करीब-करीब बड़े जित्में भी देश हैं, सब में 1980 और 1990 के दशक में, में 1980 और 1990 में कवच जैसी प्रणाली कवच जैसा सिस्टम इंस्टाल हुए थे, तो उनफॉचनेटली एक लंबे समय तक जो बारत में सरकारे रही, उनोंने इस पे ध्यान नहीं दिया, मोदी जी ने आती सबसे पहले इस विशे को बहुत फोकस किया, 2016 में कवच का पहला डेवलप्मेंट हुआ, 19 में उसका सेटिफिकेशन हुआ, कोविड के दोरान भी काम चलता रहा, और 22 में बड़ा टेंडर हुआ इसका पहला, ताकि इंस्ट्रालेशन, कमिशनिंग, लोगों का सीखना, सब चीजे एक साथ चलती रहे, और अभी लास्ट वीक में कवच 4.0, याने कवच का वर्जन 4.0, वो अप्रूव हुआ, देश क पहुआ डिवर्स नेट वर्जन, नौर्थ इस्ट में जो चनिशन सेः वो कंडिशन से उनीक है, सौत में कंडिशन से वो उनीक है, डिजर अरियास में जाओ अलग कंडिशन होती ही तो, इन सब कंडिशन को ध्यान में रिकते वें, जो भी सिस्टम बने, that system should be capable of catering to every situation so Kavaj 4.0 design is the design which takes into account all the different scenarios in the country that is done and it's a very remarkable and a major milestone for our railway network it's a very big development when we have a video please like, share and subscribe if you don't have to say anything